कोट के ओडर के बाद बीएड को प्रात्मिक सिक्षक भरती से बाहर किया गया है या क्या आदेश दिया गया है इस वीडियो के माजम से हम इशपष्ट करेंगे काफी जादा वीडियो यूटूब के उपर जो है इस तरीके से वाइल हो रहे हैं कि अब विभिन राज्यों में जिस तरीके प्रात्मिक सिक्षक भरतियां होती हैं उसमें बीएड को जो है उस दायरे से बाहर कर दिया जाएगा अर्था बीएड वालों को प्रात्मिक सिक्षक भरती में सिक्षक में फोम भरने का मौका जो है नहीं दिया जाएगा अब यहाँ चीजों को किलियर करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है तो आप सभी लोग बिना इसकिप किये पूरा का पूरा मुद्दा पूरा का पूरा मैटर समझेंगे उसके बाद अपनी पर्टि के लिए आप जो है कमेंट्स बॉक्स में डीजेगा यदि आप चाहते हैं कि बियरड वाले प्रास्मिक सिक्षक वर्टि में बने रहें तो भी अपनी पर्टि के लिया दीजेगा और यदि आप चाहते हैं कि इनको मौकर नहीं मिलना चाहिए तो भी आप जो है कमेंट्स कीजेगा यहाँ पर असली बात पर आते हैं कि आखिरकार मेटर क्या है तो देखेगा यहाँ पर हम किलियर करते हैं कि लाश्ट यार आपकी जो है जीट एक एक्जाम सोचा है जाइस्थान जाज्ये के अंतरगत तो जीट लेवल वन लेवल वन से मतलब यह है कि यह प्लाश्मिक सिक्षक भरती के लिए आपका जो एक्जाम सोचा है जाइस्थान के राज्ये के अंदर तो उसमें क्या हुआ कि आपके जो है बीएड और डियलेड दोनों को जो है इसमें सामिल किया गया अब इसके अंतरगत जोदपूर हाई कोट आता है जिसमें यह मामला चला गया पहले से ही के आपको जो जीट लेवल वन है उससे बीएड को बाहर किया जाए उसमें केवल और केवल जो है डिपलोमा धारक चैसे आपका डियलेड होता है या बीटी ही होता है या अन्य जो डिपलेम होते हैं उनको ही रखा जाए लेविल वन से जो बढ़ती होती है वो प्राइमरी टीचर्स की होती है कक्षण 1-5 तक वाले की तो वहां से यह जो है जो है जोद्पूल High Court से decision आया फिर उसके बाद निकल करके तो उन लोगोंने क्या किया कि बी-एड को जो है इस Level 1 से जो है बाहर कर दिया गया अब बी-एड को उन्होंने कहा है कि आप जो है Level 2 का जो आपका एक्जाम्स होता है रीट का उसमें आप लोग योग्य हो बीएड लेविल वन में आप योग्य नहीं है तो जिन लोगों ने रीट का आपका एक्जाम्स दिया था लाश्ट यर उनको फिल से जब रीट का इस बाल जो है फॉर्म निकला गया तो बिना फीच के ज अब उनका जो है कोट के आदिश के बाल बाहर कर जाए गया तो यहाँ से चीज़े किलियर हुई उसके बाद क्या मैटर हुआ कि यह जो अभ्यल्टि बाहर हुए इन लोगों ने क्या किया कि कोट में जो decision आया जो अदपुर कोट से उसको लेकर के ये सुप्रीम कोर्ट चले गए सुप्रीम कोर्ट से क्या decision आया है वो मैं आपके लिए clear कर रहा हूं तो सुप्रीम कोर्ट से लगतार जो है 8 से 10 dates आपको दीर गई है कि आपकी सुनवाई जो है तब होगी अभी जो है फिराल जो है जब तक आपकी सुनवाई नहीं होती है इस पर खास decision नहीं आता है तो जोदपूर जो court वाला निन्या है जोदपूर high court का जो निन्या है वही मान्य रहेगा तो कुल मिला करके कल आपकी जो सुनवाई हुई है 16 माई 2022 को उसमें court ने जो है एक नई डेट दे दी है सुप्रिम कोट ने और यह जो डेट है यह दी है आपको 19 जुलाई 2022 के 19 जुलाई 2022 को आपका जो इस पर केस पर सुनवाई होगी अब यह तो 19 जुलाई को ही डिसकर्स हो पाएगा क्या खिकार कोट में होगा क्या सुनवाई होगी या फिर से आपकी तारिक दी जाएगी या इस पर कोई ठोस निन्ने लिया जाएगा लेकिन कुल मिला करके अभी तक का जो मेटर है उसमें वियाड अब्वेटी जो है प्राइमरी से बाहर है जीट के अंदर वारिस्थान के अंदर अब मुद्धा आ जाता है यूपी का के यूपी सुपर टैट की जो वेकेंसिज हैं वो इस बार आने वाली है और इसमें क्या परकिरिया होगी बियाड वाले अब्वेट्चों के अंदर ये है इसी तरीके की घबराएक्ट है कि उनको इसकी तैयारी सुरू कर देनी चाहिए या नहीं कर देनी चाहिए आखिर क्योंके जवरारिस्थान वाज्य में इस तरिके का डिसीजन आया है और सुप्रीम को'reट यादी वियाड को यहां से अयोग्य गोशित कर देता है तो फिर जहां तक सुप्रीम कोर्ट का पक्ष है वो यही लग रहा है जो जोदपुर हाई कोर्ट का डिसीजन है उसके तरफ ही आपका जुकाव लग रहा है तो वहां से वियर बहार हो सकता है तो यह चीज़े लेकर के यूपी के अंदर जो है डर है तो मैं आप लोगों के लिए यहां से कुछ क्लियर करना चाहूंगा चाहिए जो मेरे अनुगव के अधार पर है कि आखिर कार आपको करना क्या होगा शूपर टैट आपका कब होगा और इसकी तयारी आपको कैसे कर दे हो जाएंगी और उसके बाद आपको इतनी बड़ी भरती की परक्रिया देखने को नहीं मिलेगी तो यहां मैं पहले आपके लिए क्लियर कर दूँ के यूपी के अंदर जो बियाड अब जाथी है उनको क्या करना चाहिए हाला कि जो डियाड एड है या डिवलोमा अब पर टेक्ट की तियारी करें जिन लोगों का यूपी टीटी या सी टीटी का एक्जाम्स किलियर हुआ है तो यहां से आपके लिए जो है यदि आपने बियाड किया हुआ है यूपी के अंदर आप जो है टीचिर में एडमिसन लेना चाहते हैं टीचिंग प्राथ्मिक लागू हुआ है उसके अनुसार आपका आपका जो है यहाँ पर मोका दिया गया है प्राथमिक सिठ्चक बर्ती में फाने का है कि अब जहान भी आपकी बीजेपी की गोर्ल्मेंट है तो यही निन्सेसित्ख के फोलो रहेगा 2018 वाला दारिस्थान के अंदर जो है कॉंग्रेस की सरकार है तो यहाँ पर सरकार का जो है effect बहुत बढ़ता है क्योंकि NCT जो आपकी नियम बनाती है वो central government की जो भर्टिया होती है जैसे आपकी केंद्य विधाल्य में होती है नवोद्य विधाल्य में होती है या CBSC board के अंतरगत जो भर्टियां आती है तो उस तरीके की भर्टियों में जो है नियम मुखे रूप से बनाया जाता है और राज्यों को ये आदेश दिया जाता है कि राज्य अपनी स्थिति के अनुसार नियमों में परिवर्टन कर सकता है इसी को लेकर के राज्यों में परिवर्टन हुआ है किसी और राज्यों में भी ऐसा हो सकता है कि बियाड को प्राथमिक में सामिल ना रखा जाता हो लेकिन यूपी के अंदर जो है यहाँ पर ये निन्ने फिलाल फाइनल है और 2018 से ही ये परिकरिया आपकी चल रही है इस ते पहले भी आपकी दो भरतिया आपकी हो चुकी है 78,500 वाली और 69,000 वाली तो वही परिकरिया यहाँ पर दोहराई जाएगी 2022 में जो आपकी परिकरिया यहाँ पर 2018 में आपकी जो परिकरिया होई है वही परक्रिया आपकी 2022 में होगी तो B.A.D. वाले जो है यहाँ पर 100% मान्य रहेंगे UP के अंदर की मैं बात करना हूँ किसी अन्य राज्य की बात नहीं करना हूँ हाला कि बिहार में भी इस तरीकी की विकेंसी निकली है उनमें भी B.A.D. को जो है मानने किया गया है तो UP के अंदर भी आप लोग B.A.D. वाले शोर है 100% आपका जो है यहाँ घबराने वाली बात नहीं है अब जो है बात कर लेते हैं सूपर टैट का आखिर का फॉर्म कब आएगा तो यह चीज़े तो आपकी किलियर हो चुकी है कि तैयारी आप सभी लोगों को कर लेनी चाहिए जिन लोगों का CTET या UPTET का लेविल वन का एग्जाम्स आपका किलियर है वो लोग जो है इसकी तैयारी में आप जो है जो है जो है जोट जाईएगा जहां तक अंदेशा यह है कि सूपर TET की आपकी जो वकेंसिज हैं वो कब तक आएगी तो सूपर TET पर जो है लगतार मंथन चल रहा है और PNP पर जब भी सरकार का जो है आदेश आ जाता है तो वो वकेंसिज निकाल देगा संभावना यही है कि आपकी जो वेकेंसिज हैं वो जुलाई और अगस्त इन दो महीने के अंतरगत आपकी जो है दो हजार बाइस में निकल सकती है पदो की संख्या जो है 51,000 से लेकर के 97,000 के बीच कुछ भी हो सकती है पदो के लिए ही अखिरकार मारा मारी चल रही है क्योंकि जो पी एन पी का आदे से इसको अनिसा पिछली भज़ती से जो 17,000 पद रिक्त हैं उन्हीं पर पहले भज़ती की परक्रिया लाई जाए और सरकार ने अभी तक इस तरिए कोई आदेस नहीं दिया है